तो हेगाइस कहले आप सभी के तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा अगर आपके पास निकॉन का Z6 या फिर Z7 कैमरा है तो किस तरह से आप अपने कैमरे के फर्मवेर को अपडेट कर सकते हैं जो निकॉन Z6 और Z7 का न्यू 3.0 का न्यू फर्मवेर है वो किस तर करते हैं तो सिम्पली आप चयक कर सकते कि करन्ट में आप के पास कॉन सा फर्मवर है तो कैमरे में सबसे पहले अपमेन प्रेस कीजिए उसके पाथ Setmenu पे जाने के बाद आपने firmware को चेक कर सकते हैं तो करेंट में आपके पास firmware होगा 2.0 होगा 2.01 होगा तो आप उसको चेक कर सकते हैं आप अपने आटो focus को भी चेक कर सकते हैं करेंट में update से पहले आपके पास कौन कौन से autofocus है तो simply आपको menu प्रेस करना है custom menu पे जाना है अपने autofocus को चेक कर सकते हैं तो चलिए software को download करते हैं तो simply google में आपको Nikon download center करके type करना होगा जो download का page वो open हो जाएगा and आप right side में देख सकते हैं जो latest जो firmware आया होगा वो updates आपको इधर right side में मिल जागा देखने को and अगर आप किसी camera का अगर firmware चेक करना चाहते तो left side में आप search कर सकते है firmware को simply आपके पास जो camera है उस पे click कर लेना है click करने के बाद यहाँ पे option आएगा कि see firmware में क्या changement आया है and download पे click करना तो simply यह file download हो जाएगा तो download करने के बाद अपने desktop में आने के बाद आप इस file को open कीजिएगा मतलब right click करके आपको software को क्या करना है extract here करना है तो जो all files होगी इसकी open हो जाएगी and एक नया folder बन जाएगा नया folder को okay कीजिए और उसके अंदर जो आपका software open होगा उससे cut करके बाहर paste कर दीजिए इससे यह होगा कि जो आपका software होगा वो directly आपका update शो हो जाएगा तो इसके लिए आपको एक XQD card चाहिए and एक XQD card rider चाहिए क्योंकि जो software होगा वो XQD card rider से ही copy होगा आप C type cable का use करके software को copy नहीं कर सकते हैं तो XQD card rider इसके लिए बहुत जरूरी है software को XQD card में copy कर लेना है and simply आपको card लगा लेना है camera में and camera में लगाने के बाद जैसे आपने last ना जो पुराना firmware आपने चेक किया था वह इसी चेक करना है and यहां पर आने के बाद आप देखिए कि आपको update का option शो हो रहा होगा तो एक तो update शो हो रहा होगा and नीचे update की होए file को delete करने का option शो हो रहा होगा तो simply आपको क्या अपडेट पी click करना है and file को update के लिए yes करना है तो yes करने के बाद यहां पर दिखेगा कि current आपका firmware यह है and new जो firmware वो 3.0 है तो आपको yes करना है yes करने के बाद जो updating आएगा तो इसके लिए आपको wait करना होगा तो जब तक process चाल हुए है मैं आपको थोड़ा fast करके दिखाता हूं and update completed का message आ गया है and turn camera off आपके camera के off कर लेना है and अगर मैं अभी firmware चेक करूंगा तो इसमें जो latest हमने firmware update किया था 3.0 का वो firmware update हो चुका है and आप अपने दूसरे settings में भी जाकी देख सकते हैं जो autofocus की जो setting से उसमें क्या changement आया है तो यहां पर अगर मैं focus को देखू तो जो हमारा नया updates मिला है वो animal detection का हमें update मिला है इसमें हम eye and face detection enable कर सकते हैं dogs and cats पे eye detection is disabled during movie recording मतलब जो movie recording करेंगे तो आप eye focus नहीं कर से face detect कर सकते हो तो यह जो process step by step मैंने आपको बताया तो easily आप अपने Nikon के z7 and z6 camera में अपने new firmware को update कर सकते हैं and I hope आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया तो पता ही है आपको क्या करना है वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और अगर आप हमारे चैनल पे नए है तो चैनल को subscribe कीजिए ते लिए next वीडियो मिलते है तब तक के लिए good bye झाल के लिए